साथ से नहीं होता कभी भी। सबका विकास और सबका साथ होगा तो राम राज्य कभी नहीं आएगा। राम राज्य में ये आएगा कि कुछ का विकास कुछ का नाश, रक्षक और भक्षक एक नहीं हो सकते। सर्वे भवन्तु की सु-, सु-, सर्वे भवन्तु सुखना की कामना जब की जाती है, सभी अच्छे लोगों परिवार में की जाती है, राष्ट्र में की जाती है, सबकी बुद्धि सद्बुद्धि हो।
तो भक्षक कौन?
चार वर्ष सरकार के निकल गए। हम संतों ने एक तरीके से आस लगाए हुए थे कि अच्छे दिन आ गए हैं, राम मंदिर का निर्माण शीघ्र होगा और हमारे नरेंद्र भाई मोदी जी राम के भक्त हैं, शिव भक्त हैं, ये शीघ्र प्रस्ताव लाएंगे, संसद में राम मंदिर बनाएंगे। लेकिन लोगों ने एक बात कह दी कि जो कोर्ट करेगा तब फाइनल होगा फैसला। मैं एक बात पूछना चाहता हूँ, नरेंद्र भाई जी से भी पूछना चाहता हूँ, देश के साधु संतों से भी पूछना चाहता हूँ, जब कोर्ट के द्वारा ही फैसला कर, करना था तो मुलायम सिंह जी के समय में कोर्ट में फैसला तो तभी चल रहा था, तो हजारों कार सेवकों का बलिदान क्यों कराया? जब कोर्ट के द्वारा ही फैसला कराना था तो गोधरा कांड में हजारों कार सेवक मारे गए, उनमें आग के हवाले क्यों कराया था? और जब ये कोर्ट के द्वारा ही फैसला करना था तो आडवाणी जी ने रथ क्यों चलाया था? उसमें कितना डीजल फूका, कितने कार्यकर्ता परेशान हुए। जब ये सब प्र-, सब प्रश्न आते हैं पूर्व का, हम लोगों ने इतना परिश्रम किया, सन बानवे से हम लोग यहाँ लगे हुए हैं, एक सब्र था, अच्छे दिन आएंगे, हमारी सरकार आएगी, हमारा एक राजा, एक हमारा हिंदुत्व हृदय गद्दी पर बैठेगा जिसे सभी लाइक करेंगे। उसके बाद में एक आस चलती रही, चलती रही, अब होगा, अब होगा, अब होगा। चार सौ चार वर्ष बीत गए। हमने हो सकता है कभी विस्मरण ना हो गया हो, जैसे हनुमान जी को अपना बल विस्मरण हो गया, तब जामवंत जी ने उनको याद दिलाई कि पवन तने बल पवन समाना, काय को मोहनी साध रहे हनुमाना। आज हम संत, कल हमारे केंद्रीय मार्गदर्शक मंडल की धर्म सभा है, यहाँ पर सभी भीप और संघ के कार्यकर्ता यहाँ एकत्रित हो रहे हैं, सभी साधु संत यहाँ पर आ रहे हैं। केवल यही हम नरेंद्र मोदी जी को और योगी जी को उनका पूर्व का वचन, उनकी पूर्व की ताकत याद करा रहे हैं। आपने कहा था कि राम मंदिर का निर्माण होगा, आखिर कब होगा? इसलिए एक सत्र बचा है, शीतकालीन सत्र। इस सत्र में उनको विधेयक लाना पड़ेगा और ला करके राम मंदिर का शीघ्र निर्माण कराना होगा।
और राम मंदिर का तो निर्माण होगा। जैसे बाबरी विध्वंस हो गया, बाबरी मस्जिद जो हमारा मंदिर था उसको मस्जिद का रूप औरंगजेब ने, बाबर ने दे दिया। ऐसे मंदिर तो जब हम चाहेंगे तब बना लेंगे, क्योंकि हम सब हिंदू राम से हमारे आराध्य हैं, राम हमारी संस्कृति है और राम ही हमारी धरोहर है। Ayodhya में अगर राम मंदिर नहीं बनेगा तो कहाँ बनेगा? ये लोग कहते हैं,
यानी आप चाहते हैं कि शांतिपूर्ण ढंग से राम मंदिर बन जाए तभी ठीक है, नहीं तो अपने आप से ही साधु संत बना सकते हैं।
बिल्कुल ये तो ये है कि ठीक है कि हम लोगों पर, क्योंकि हिंदू सर्वे भवन्तु सुखना सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित् दुख भाग भवेत्, ऐसी कामना केवल सनातन और हिंदू करता है। वो हिंदू नहीं चाहता कि एक विश्व के पे एक संदेश गलत जाए कि हमने जबरदस्ती किसी के दिल को दुखा करके मंदिर बनाया है। अगर कोई हमारे ऊपर, देखिए, एक तो आचरण होता है, एक अत्याचरण होता है। हम आचरण कर रहे हैं, कोई आचरण करता है उसकी सराहना करते हैं, लेकिन कोई अत्याचरण करेगा तो उसे आताताई को वध करने में कोई पाप नहीं है। अगर कोई राम के जन्मभूमि पर Ayodhya में कोई कहेगा कि मंदिर हम नहीं बनने देंगे, सरकार भी चाहे कि हम मंदिर नहीं बनने देंगे, तो एक सरकार नहीं हजार सरकार इकट्ठी हो जाए, मंदिर तो बन के रहेगा, किसी में इतनी ताकत नहीं जो रोक ले। और उसके लिए हिंदू कटिबद्ध है। लोगों ने सौगंध खाई है, सौगंध राम की खाते हैं, मंदिर वहीं बनाएंगे, राम लला हम आएंगे। बस ये है, केवल ये जो हमारे मुस्लिम जी हैं, मुस्लिम समाज के लोग हैं, बस उसमें सारा मुस्लिम समाज।
अच्छा, क्या ये मसला इतना बड़ा है जी कि दो उन्नीस सौ बानवे से अब तक लटका रहा, लगभग तीन दशक बीतने को हैं। तीन दशक में क्या ये राम मंदिर इतना बड़ा मुद्दा है कि अभी तक इसको कोई पार्टियां बनवा नहीं पाई हैं? ढेर सारी सरकारें आई, बदले बदल गई। इसके पहले भी अटल बिहारी वाजपेयी सरकार आई थी, अब मोदी जी की साढ़े चार साल बीत गए। क्या आपको लगता है कि इतना बड़ा मुद्दा राम मंदिर है कि इसको जो बनवाया नहीं जा रहा है?
विषय ये है, जब आदमी को कुर्सी मिल जाती है तो वो नोबेल पुरस्कार के चक्कर में पड़ जाता है। वो अपनी सभी शांति प्रिय दिखा करके आचरण की जगह अत्याचरण करने लगता है कि मैं बहुत हूँ। अटल जी को भी एक बीमारी हो गई थी, पूज्य अटल जी को नोबेल पुरस्कार का चक्कर पड़ गया, बोले मैं शांति रखूंगा, नोबेल पुरस्कार मिलेगा, नोबेल पुरस्कार नहीं मिला। ऐसे ही कहीं हमारे हो सकता है नरेंद्र भाई जी, ये कभी भी शांत, देखिए शांति की स्थापना क्रांति से होती है। आतंकवादियों को आप फूल माला ले जाकर के कश्मीर के गेट पे सब फौजियों को खड़ा कर दो कि भाइयों हम तुम्हारे भाई हैं, मारना मत, क्या आतंकवादी रुकेंगे? जब तक हमारे सैनिक उनको मुंह तोड़ जवाब नहीं देते हैं तब तक आतंकवाद नहीं रुकता है। इसलिए पूरे साक्ष्य मिल गए। कांग्रेस ने भी कहा कि अगर वहां पर साक्ष्य मिलते हैं कि राम जन्मभूमि पे पहले मंदिर था तो हम क्या कहते हैं मंदिर बनवाएंगे। पूरे साक्ष्य मिले, कांग्रेस सरकार चली गई, उसने भी नहीं बनवाया। भा-, भाजपा ने कहा कि हम सत्ता में आएंगे मंदिर हम बनवाएंगे, सबने कहा, लेकिन आज क्यों नहीं बनवा रहे हैं? ये भीरू हिंदू समाज इसको कायरता का जामा ना पहनाया जाए। ये जागा नहीं है हनुमान की तरह से। एक समुद्र सात समुद्र पार करने की क्षमता है। ये रामादल है। रामादल में पता नहीं कितने हनुमान हैं, क्योंकि रावण को एक भ्रम हो गया था कि अरे तुम्हारे रामादल में तो एक ही बंदर है जो बलवान है, और वो आया था लंका जरा गया। अंगद ने कहा अरे वो उसका तो पता ही नहीं है। बोले क्यों? कि उसको तो ये कहा गया था कि तू लंका को गिर के समुद्र में डुबा देना, और आते उसने मुंह नहीं, उसको तू बलवान कह रहा है। तो इसलिए रामादल है, इसमें किसी के वीरता का आकलन नहीं किया जा सकता। ऐसे ऐसे दिल जले पड़े हुए हैं जो अपने धर्म के लिए, राम जी के लिए अपने प्राणों को आहुत कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। केवल सब्र का बांध दो शीतकालीन सत्र तक है। अगर इस सत्र में किसी कारण से विधेयक नहीं आया तो इस देश में अशांति हो सकती है। रामलला की स्थापना साधु संत और हिंदू समाज अपने बल पे करेगा, फिर उसका अंजाम कुछ भी हो, किसी के रोके से नहीं रोकेगा। और आहुतियां चढ़ेंगी, आहुतियां तो पहले भी चढ़ी हैं। नालंदा विश्वविद्यालय जला दिया गया, तक्षशिला जला दिया गया, हजारों मन जनेऊ रोजाना काट करके, चोटी काट करके औरंगजेब अपने इस्लामीकरण को थोपता था। हमें तो मरना है। अगर ये स्थिति रही, हिंदू समाज नहीं जागा तो आने वाले 20 साल के बाद में हिंदू समाज अल्पसंख्यक हो जाएगा। मंदिर भी बनाए, हम तो अपने भाई नरेंद्र मोदी जी से ये कहेंगे आप हमारे हिंदू सम्राट सम्राट हैं, मंदिर भी बनाएं, लेकिन जो जनसंख्या वृद्धि नियम है, कानून, वो भी लाइए, दो से ज्यादा नहीं, नहीं तो हम अल्पसंख्यक हो जाएंगे और ये बहुसंख्यक हो जाएंगे। फिर ना मोदी जी बचेंगे, ना योगी जी बचेंगे, ना भाजपा बचेगी, ना संघ बचेगी, ना ये साधु बचेंगे, ना मठ बचेंगे, ना मंदिर बचेगा। इसलिए कानून लाना जरूरी है। और राम भारतीय संस्कृति के आराध्य हैं। राम की सभ्यता को पूरा विश्व मानता है, राम के आचरण मर्यादा को पूरा विश्व मानता है, चराचर जगत मानता है। राम ने ऐसा आचरण समाज को दिया, आज उन्हीं राम का मंदिर नहीं बनेगा तो क्या बनेगा? इसलिए सब पहले बच्चा छोटा होता है, का मीन्स कबूतर पढ़ाया जाता है, का से कबूतर का कोई बोध नहीं होता है। अगर भारत को विश्व गुरु बनाना है तो राम को, राम के आचरण को जीवन में उतारना पड़ेगा, तभी भारत विश्व गुरु बन सकता है। राम की धरा पे, राम की जन्मभूमि पे ram mandir का भव्य शीघ्र निर्माण होना चाहिए, चाहे उसका अंजाम कुछ भी हो। सबको राजनीति से अलग हट करके केवल अपने आपको इस राष्ट्र की धरोहर, भारत की पहचान राम है, इसलिए राम मंदिर का शीघ्र निर्माण कराना चाहिए।
अच्छा, 2019 में, दो, 2019 के पहले अगर <clears throat> राम मंदिर नहीं बनता है तो आप लोगों की क्या एजेंडा होगा इसके बाद? क्योंकि अगर अध्यादेश मान लीजिए लेकर नहीं आते हैं और क्या फिर उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे? और एक सवाल ये है, उसके बाद अगर मान लीजिए अध्यादेश नहीं आता है तो क्या होगा आप लोगों का अगला एजेंडा?
देखिए, पहली बात तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अध्यादेश नहीं आए।
अच्छा, आपको लगता है कि 2019 से पहले अध्यादेश आ जाएगा, मंदिर भी बन जाएगा?
उनकी मजबूरी है लाना, भाजपा कोई ऊपर
अच्छा, राम मंदिर ना बनेगा सरकार नहीं बनेगी।
देखिए, उनकी मजबूरी है। क्यों? अरे सभी तो उसमें बैठे हुए राम भक्ति हैं, अरे सब, ये देखिए, ये शरीर के सभी अंगों से शरीर है। हाथ काट दो, मुंह काट दो, पैर काट दो तो शरीर मिलेगा। भाजपा ही हमारे सभी हिंदुत्ववादी जितने भी सांसद हैं सब हिंदुत्ववादी हैं, कोई मुंह खोलना नहीं चाह रहा। ये विधेयक लाए पास होगा, चाहे कोई भी हो।
बिल्कुल, आप कह रहे हैं कि जितने भी लोग संसद में बैठे हैं वो सब इस समय हिंदुत्ववादी हैं, लेकिन अभी तक तो संसद में वो विरोध नहीं दिखा राम मंदिर को लेकर जिस तरीके से उठना चाहिए। चार साल में जिस तरीके से उनके एजेंडे में था, उनके मैनिफेस्टो में था, लेकिन इस तरीके से अभी साढ़े चार साल बीत चुके हैं, कोई सांसद इसको लेकर एक जिस तरीके से सक्रियता से आना चाहिए आगे, इसको लेकर तो अभी किसी ने कोई नहीं विरोध किया।
लेकिन हर चीज का एक समय होता है। ये विरोध उठ रहा है, समय हो गया नहीं हो गया, समय आ गया सबने।
इसमें भी तो भारतीय जनता पार्टी का कोई सांसद हमें नहीं दिखा।
नहीं, बहुत साथ से नहीं होता कभी भी। सबका विकास और सबका साथ होगा तो राम राज्य कभी नहीं आएगा। राम राज्य में ये आएगा कि कुछ का विकास कुछ का नाश, रक्षक और भक्षक एक नहीं हो सकते। सर्वे भवन्तु की सु-, सु-, सर्वे भवन्तु सुखना की कामना जब की जाती है, सभी अच्छे लोगों, परिवार में की जाती है, राष्ट्र में की जाती है, सबकी बुद्धि सद्बुद्धि हो।
तो भक्षक कौन कौन दिखता है आपके नजर में?
अरे भक्षक तो वही हैं जो राम का सौदा करते हैं,
जो राम मंदिर बनने नहीं,
जो राम मंदिर पे राजनीति करते हैं। जैसे कुछ लोग कह रहे हैं कि हम सत्ता में आए तो राम मंदिर बनाएंगे। अभी, अ, अ, कांग्रेस के कुछ लोगों का वक्तव्य आया। अरे मैं उनसे पूछता हूं, तुम पे कैसे विश्वास किया जाए जब तुमने संसद कोर्ट के अंदर एक हल्फनामा दिया था कि राम इस धरा पे कभी पैदा नहीं हुए, राम सेतु कभी था ना। तो ऐसे जो भक्षक लोग हैं जो केवल राम पर राजनीति करके लोगों के वोट की खातिर अपनी संस्कृति को बेच रहे हैं, जिन्होंने राम मंदिर पे गोली, कार सेवकों पे गोलियां चलवा दी, ऐसे भक्षकों को जब तक नाश नहीं होगा, जैसे नेता की मृत्यु कैसे होती है, उसकी कुर्सी छीन लो। तो इसलिए हिंदू समाज एक चीज में बहुत आस्था रखता है, दान में। चाहे आप देखिए विद्या दान हो, कन्या दान हो, गौ दान हो, कोई भी दान हो, अन्न दान हो, लेकिन हिंदू समाज एक भटका हुआ है। वो सब दान करता है लेकिन एक दान गलत जगह कर देता है, जिसको कहते हैं मतदान। इसलिए हिंदू समाज को जागना होगा। सब दान करो, कहीं भी करो चलेगा, लेकिन ये मतदान रूपी दान जो है ऐसे किसी भक्षक के लिए मत करो जो गौ का मांस खाता हो, जो गौ का सौदा करता हो, गौ को कटवाता हो, राम पे राजनीति करता हो। भारत को विश्व गुरु बनाना है, हिंदुओं को बचाना है, सनातन को बचाना है, तो हम सबके लिए पांडवों का एक उदाहरण है। पांडवों ने कहा था कि हम औरों के लिए पांच हैं, ये अपने लिए पांच हैं, लेकिन औरों के लिए एक सौ पांच हैं। हम सब कोई जाति नहीं, कोई भेद नहीं, हम सब हिंदू हैं, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई, चाहे अब बौद्ध हो, चाहे अपने ये, अ, जैन हो, सब सनातन धर्म में ये शाखाएं निकली हैं पेड़ की। एक सनातन का समूह है, गंगा स्नान में सब लोग नहाते हैं, सब वहीं आचमन करते हैं, हमें कोई छुआछूत नहीं है, कोई जातिवाद नहीं है।
छुआछूत की बात आपने कही कि जिस तरीके से जो एस सी एस टी के लोग हैं, दलित समाज है, वो हमेशा कहता रहता है जो अपर कास्ट के लोग हैं उन पर शोषण हो रहा है, बल्कि अभी भी शोषण हो रहा है उनका कहना है। इसी वजह से वो लोग एक अलग दिशा में चल रहे हैं। तो इस पर क्या कहना है कि जो छुआछूत अब हो रहा है कहीं भी, इसका हंड्रेड परसेंट तो नहीं ख़त्म है, ये हम सब जानते हैं। तो आपको लगता है कि जो अपर कास्ट के लोग हैं अब इसको बंद करना चाहिए छुआछूत और जातिवाद का धर्म, ये सिस्टम थोड़ा थोड़ा कहीं ना कहीं अभी भी ख़त्म करना चाहिए?
देखिए, छुआछूत कभी नहीं थी, वर्ण व्यवस्था थी, जातियां पहले भी थी।
तो ये वर्ण व्यवस्था, जाति व्यवस्था सही है आपके नज़रिए?
देखिए, एक व्यवस्था है, एक माँ के दो बेटे हुए, एक यहाँ से दूध दूध पिया, एक दरोगा बन गया, एक हवलदार बन गया, दरोगा दरोगा एक डीएम बन गया, एक इंस्पेक्टर बन गया। डीएम डीएम की कुर्सी बैठ रहा है, वो नीचे बैठा है, पक्षपात नहीं, जब माँ के आंचल में आते हैं ना तो दोनों फिर चिपट के घर में एक ही थाली, एक ही जगह भोजन करते हैं। इसी तरीके से कहीं छुआछूत नहीं है। कौन कहता है छुआछूत है? जो सबसे भ्रष्ट हो, जिसको कहते हैं सबसे नीचा हो, वो आ जाए गंगा जी नहाए हमारे संग में, हम वहीं जल पियेंगे उसके संग में, उसकी लिंगी भी उसमें पड़ी हुई तो भी आचमन कर रहे होंगे।
नहीं नहीं, आपने, आप कह रहे हैं कि छुआछूत नहीं है, लेकिन बाकी स्थानों पे गांव में देख लिया जाए अभी भी तो दूर बैठाते हैं जो दलित दलित समाज के होते हैं, और उसके बाद उनको अपनी थाली में या इस टाइप से कुछ होता है कि यही अनटचेबिलिटी है, इसी को लोग मानते हैं दलित समाज के लोग।
ये राष्ट्र विरोधी ताकतें जो हैं, उनके ही कुछ कार्यकर्ता, उनके ही लोग ऐसा उनका हमारे भाइयों का शोषण करते हैं और उसके बाद में समूचा हिंदू समाज बदनाम होता है। कोई भी राष्ट्रभक्त, कोई भी हिंदू, कोई राम का सेवक कभी किसी से छुआछूत नहीं करता। हम तो कहते हैं गंगा में नहाते हैं हमारे संग हजारों हमारे लोग कहते हैं, जिनको एस सी बी सी के लोग कहते हैं, हजारों एस सी बी सी के लोग हमारे संग कुंभ में आते हैं, गंगा स्नान करते हैं, मस्त रहते हैं, गंगा नहाने जाते हैं, कोई छुआछूत नहीं है। सनातन एक बहुत बड़ा वृक्ष है, इसकी हर डाली हर पत्ता, कहते हैं चंदन है जिस देश की माटी, तपो भूमि हर ग्राम है, हर बाला देवी की प्रतिमा, बच्चा बच्चा राम है। कन्या जब नवरात्रि आती है, कन्या किसी की हम तो पूजन करते हैं, उसके पैर छूते हैं, चाहे वाल्मीकि कन्या हो, चाहे आपके जाटव समाज की कन्या हो। और एक और बात बताएं आपके लिए, जो हमारे लोग कहते हैं एस सी बी सी के लोग हम बौद्ध बन जाएंगे, अरे बौद्धों का सबसे ज़्यादा बड़ा नुकसान तो इन्हीं औरंगजेब के वंशजों ने किया है। नालंदा को जलाने वाला कौन था? तक्षशिला को जलाने वाला कौन था? ये लोग भूल गए, ये हिंदू समाज भूला नहीं है। वो लोग केवल अपने को चढ़ाने के लिए ऐसे कहीं बोल दिया हो, लेकिन समूचा हिंदू एक है, चाहे कोई भी आ जाए, सब भाजपा को या जो राम मंदिर निर्माण करेगा, जो राम की बात करे, उसको मतदान करेंगे। हिंदू जाग चुका है और हिंदू अब सोया नहीं है, धीरे धीरे जागृति आई है।
अच्छा, एक बात ये होती है कि राम मंदिर को लेकर मुद्दा उठता है किसी चाय पान की दुकान पे या आम लोग जब बात करते हैं तो ये होता है कि राम मंदिर क्या ज़रूरी है, चाहे जिस देश में भी इतनी बेरोजगारी है, इतने लोग अभी भूखे मर रहे हैं, वहाँ पे राम मंदिर का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा हो, इसको लेकर लोग कहते हैं ये अचरज सी बात है। तो उनको आप क्या जवाब देना चाहेंगे कि इस पर?
देखिए, हर व्यक्ति वक्तव्य तो देता है लेकिन उसको क्रियान्वित रूप नहीं देता है। जो लोग ऐसी बात करते हैं वो अपने निजी सुखों का परित्याग करें, मोबाइल रखना छोड़ दें, कॉल करना छोड़ दें, नेट चलाना छोड़ दें, व्हाट्सएप Facebook चलाना छोड़ दें, जो ऐसी बातें करते हैं। ठीक है, शरीर में हर चीज़ जरूरी है, शरीर में नमक भी जाना जरूरी है, मीठा भी जाना जरूरी है, भोजन भी जरूरी है तो पानी भी जरूरी है। ये आवश्यकता जीवन की है। देखिए, हमने बच्चों को पढ़ा लिखा करके बड़ा कर दिया और बच्चा हमारा नास्तिक बन गया, हमारे किस काम का? पैसा हमारे अकाउंट में पड़ा हुआ है, हमें गर्व है, अकाउंट सील हो जाए हमारे किस काम का? जो वक्त में काम नहीं है। इसलिए राम हमारी संस्कृति है, हमारी धरोहर है। राम के आचरण से तो हम अपने आप को जीवन, शरीर कभी, ये शरीर है, मृत्यु ही सत्य है, हम लोग मरे हुए तो हैं ही। अरे ये जब जब तक धर्म नहीं होगा, धर्मो रक्षति रक्षता, हम धर्म की रक्षा करेंगे, धर्म हमारी रक्षा करेगा। राम की संस्कृति इस धरा पर रहेगी, तभी तो पुत्र पुत्र है, बेरोजगार कह रहे हैं, बेरोजगार रोजगार तो सबके के पास में, लेकिन जब संस्कृत से जुड़ा होगा नहीं, अपनी आवश्यकताओं थोड़ा कम कर दे, अनावश्यक खर्चे उनको बंद कर दे। एक हमारे यहाँ एकादशी का व्रत किया जाता है, इतने व्रतन के पीछे रीजन क्या है कि उस दिन का अपना दान जितना तुम खाते हो उतना दान करो दूसरे के लिए। ये हमारे सनातन की जितनी भी हैं विधाएं, सब एक एक वैज्ञानिक तौर पर एक एक अपने आप में महत्वपूर्ण है। कोई उठा के देख ले, कोई भी चीज देख ले।
अच्छा, तो राम मंदिर तो हालांकि अभी राम मंदिर का मुद्दा सरकार खुल के नहीं बताई है कि 2019 के पहले हम अध्यादेश लाएंगे या क्या करेंगे, लेकिन योगी सरकार अभी योगी जी दीपावली में आए थे तो उन्होंने स्टैचू, राम की स्टैचू बनाने को कहा है, जिस तरीके से सरदार पटेल की गुजरात में बनी है, उसको लेकर हिंदुओं को रिझाने की कोशिश की जा रही है। और एक उनका कहना है एयरपोर्ट वगैरह भी बनाएंगे, हॉस्पिटल बड़ा बनवाएंगे राम राजा दशरथ जी के नाम से। तो क्या इससे आपको लगता है कि हिंदू समाज मान जाएगा, उनके इस चक्कर में फंसेगा, या फिर राम मंदिर बिना राम मंदिर के हिंदू समाज मानने वाला नहीं है 2019 में?
देखिए, योगी जी ने इतिहास को बहुत अच्छे गहराई से पढ़ा है, इन क्रियाओं से पता चल रहा है। उन्होंने शिवाजी के इतिहास को, शिवाजी की जीवनी को पढ़ा है। एक बार शिवाजी युद्ध से भाग गए थे और उनको एक जगह शरण लेनी पड़ी। ये हुआ कि मुगलों की सेना इतनी बलिष्ठ हो गई कि उन्होंने दिल्ली पर अटैक किया और शिवाजी को भागना पड़ा और प्राण बचा करके एक बुढ़िया के घर में उनको शरणागति में शरण लेनी पड़ी। तीन दिन से भूखे थे। उन्होंने कहा, माँ मुझको कुछ खाने को दे दे। उन्हें तू कहाँ से सैनिक झुपका पड़ा है? बोले कि मैं भूखा हूँ और भूखे को भोजन देना ये तेरा फर्ज बनता है, मैं तेरे यहाँ आया हुआ हूँ। तो बुढ़िया ने खिच-, चावल बनाए, खिचड़ी जिसको बोलते हैं, और उनको जैसे परसी, बोले तू है कौन? बोले बादशाह का सैनिक हूँ और मैं इधर आके छुप गया हूँ माता। और जैसे उसने क्या कहते हैं हाथ डाला उसमें खिचड़ी में, बीच में उनका हाथ जल गया, जल्दीबाजी में खा के भागू यहाँ से। तो उन्होंने बुढ़िया ने पकड़ लिया, ए सैनिक, तू झूठ बोलता है, तू बादशाह के सै-, का सैनिक नहीं हो सकता। बोले फिर कि तू हमारे शिवजिया का सैनिक हो सकता है। उनने शिवाजी ने जब ये सुना कि तू हमारे शिवजिया का सैनिक हो सकता है, कि नहीं माँ, कि मैं भा-, भा-, उसका सैनिक नहीं हूँ शिवाजी का, मैं बादशाह का सैनिक हूँ, ये मुखबरी नहीं कर दे, इसलिए वो बताना नहीं चाह रहे थे। जब उन्हें ये पता, उन्हें कि नहीं तू झूठ बोलता है बेटा, सत्य बता, तू अन्न पे बैठा है। तूने कि माँ तूने कुछ पहचान ही लिया है, तो मैं शिवाजी के सैनिक का हूँ, लेकिन तूने पहचाना कैसे शिवाजी का सैनिक हूँ मैं? बोले बेटा जो गलती तू कर रहा है वही शिवाजी करता है।